वंदे श्री प्रभु सद्गुरुं गुणनिधिं सद्भक्तकल्पद्रुमं मंदानां शरणं शरण्यममलं नाथन्त्वनाथाश्रयम्। यत्सत्तावशजेन स्थावरभवो देहस्सुचेष्टान्वितः सोऽयं वो विदधातु वाञ्छितफलं माणिक्यकल्पद्रुमः। इन शब्दों में प्रभु महाराज के चरणों में अनंत कोटि प्रणाम अर्पित करते हुए आज इस Magha Pournima के पावन अवसर पर आप सभी सद्भक्तों को संबोधित करते हुए मुझे अतीव प्रसन्नता की अनुभूति हो रही है। धर्म और अध्यात्म से जुड़े हुए जितने भी विषय हैं, उन सभी विषयों में सर्वसाधारण लोगों में चर्चा का एक विषय प्रायः देखा जाता है और वो विषय है चमत्कार। अभी कुछ दिन पहले कहीं मैं ये चर्चा सुन रहा था, दो लोग आपस में बात कर रहे थे। एक कह रहा था कि भगवान श्री राम जो हैं वो भगवान श्री कृष्ण के मुकाबले में कम चमत्कारी हैं। भगवान श्री कृष्ण जो हैं उनका चरित्र, उनकी लीला और श्रीमद् भागवत में, महाभारत में, अन्यान्य ग्रंथों में जिस प्रकार से उनका वर्णन हुआ है, उसको अगर हम देखें तो भगवान श्री कृष्ण का चरित्र जो है वो चमत्कारों से भरा पड़ा है। और भगवान रामचंद्र जो हैं उनका जो चरित्र है वाल्मीकि रामायण में, रामचरितमानस में, उसमें इस प्रकार के अद्भुत चमत्कारों का अभाव देखा जाता है। तो क्या हम ये मान लें कि भगवान श्री कृष्ण जो हैं वो भगवान श्री राम से श्रेष्ठ हैं, अथवा भगवान श्री राम जो हैं वो भगवान श्री कृष्ण से कनिष्ठ हैं, ऐसा माने क्या? चर्चा इसी विषय पर चल रही थी।
भगवान श्री कृष्ण का चरित्र देखें कि उनका जो जन्म है, कारागृह में जो उनका जन्म हुआ, वहीं से चमत्कारों का प्रारंभ हो जाता है। कारागृह में उनका अवतार धारण करना, उसके बाद जो है उनके पिता वसुदेव द्वारा उनको यमुना नदी में से मध्यरात्रि की वेला में नदी के उस पार गोकुल में पहुंचाना, और गोकुल में जाने के बाद भगवान की जो बाल लीला है, जिसमें पूतना का वध जो है वो अत्यंत प्रसिद्ध ऐसा चमत्कार है। उसके बाद बालकों के साथ खेलते हुए कालिया मर्दन का चमत्कार है, वो भी अत्यंत अद्भुत ऐसा चमत्कार है। उसके बाद मित्रों के साथ, गोपों के साथ, सखा, सखाओं के साथ गोवर्धन पर्वत को अपनी कनिष्ठिका पर धारण करना, ये बहुत बड़ा चमत्कार है। और अंततः जो है इस प्रकार की चमत्कारों की श्रृंखला जो है वो महाभारत के युद्ध में विश्वरूप दर्शन पर आकर जो है उसकी एक, एक तरह से कहें कि उसकी, उसकी पूर्णता हमको दिखाई देती है। तो अब ये इतने सारे चमत्कार भगवान के चरित्र में, तो साधारण व्यक्ति जो है वो थोड़ा सा भ्रमित हो जाता है, थोड़ा सा भ्रमित हो जाता है। उसमें ऐसा है कि भगवान जो हैं, चाहे वो राम हो, चाहे वो कृष्ण हो, चाहे गणेश जी हो, हनुमान जी का चमत्कार, हाँ, समुद्र से, समुद्र पर से लांग कर चले गए हनुमान जी, तो हनुमान जी का चमत्कार। तो ये परमात्मा के जो विविध रूप हैं, परमात्मा के जो विविध अवतार हैं, विविध रूप हैं, ईश्वर के जो विविध आविष्कार हैं, इसमें ऐसा है कि ईश्वर सर्वशक्तिमान है। ईश्वर क्या है? ईश्वर सर्वशक्तिमान है। अब सर्वशक्ति के अंतर्गत ये सारी चीजें आती है कि नहीं? ये सारी चीजें आती है। सर्वशक्ति यानी सर्वशक्ति, सारी शक्तियां, इन सारी शक्तियों का स्वामी ईश्वर। और हमको आश्चर्य इसलिए होता है क्योंकि हम उस घटना के तारतम्य को, उसके कार्य कारण भाव को समझ नहीं पाते। चमत्कार कब होता है? देखिए, चमत्कार कब होता है? एक बहुत प्रसिद्ध जादूगर हमारे भारतवर्ष के, पीसी सरकार वगैरह, ये लोग बड़े बड़े प्रसिद्ध जादूगर थे। अब उन्होंने बहुत बड़े बड़े चमत्कार किए। कहते हैं कि एक जादूगर, पता नहीं उनका नाम मुझे नहीं मालूम, शायद पीसी सरकार ही होंगे, उन्होंने चलती हुई रेलगाड़ी को गायब कर दिया, चलती हुई रेलगाड़ी को गायब कर दिया, है ना। तो ये जो चमत्कार हैं उनको देखकर हम इसलिए आश्चर्यचकित होते हैं क्योंकि उनके कारण का हमको ज्ञान नहीं होता। जगत में जितनी भी घटनाएं घटित होती हैं उन सभी घटनाओं में एक कार्य कारण परंपरा होती है। एक कार्य, जगत में ये कार्य है तो उसका कोई ना कोई कारण होगा। जब कारण का ज्ञान होता है तब हम उसको चमत्कार नहीं मानते, किंतु जब कारण का ज्ञान नहीं होता, जब कारण का ज्ञान नहीं होता तब हम कार्य को देखकर उससे चमत्कृत हो जाते हैं, उससे हतप्रभ हो जाते हैं, उससे आश्चर्यचकित हो जाते हैं और उसी को हम चमत्कार कहने लग जाते हैं। किंतु एक बात वेदांत का एक सिद्धांत है कि जगत की प्रत्येक वस्तु कार्य कारण भाव से बंधी हुई है, कार्य कारण भाव से बंधी हुई है। जैसे अब उदाहरण के लिए क्या, तो मान लीजिए ये अंगूठी है। अब इस अंगूठी का कारण क्या? इस अंगूठी का कारण स्वर्ण है, इस अंगूठी का कारण स्वर्ण है और स्वर्ण का कार्य ये अंगूठी है। तो इसकी हमको कार्य कारण परंपरा का इसका हमको ज्ञान है, इसलिए इस अंगूठी के बनने में हमारे सामने कोई चमत्कार नजर नहीं आता। किंतु यदि इसके कारण का ज्ञान न हो, इसके कारण का ज्ञान न हो तो निश्चय ही हम उसको एक चमत्कार मान लेते हैं। किंतु वेदांत का सिद्धांत ऐसा है कि जगत की जितनी वस्तुएं हैं वो सब कार्य कारण परंपरा में बंधी हुई हैं। जो भी वस्तु होगी उसका एक कारण होगा। जैसे एक वृक्ष है, उस वृक्ष का कारण क्या? तो उस वृक्ष का कारण बीज, ठीक। उस बीज का कारण क्या? उस बीज का कारण फिर पुनः एक कोई पुराना वृक्ष। उस वृक्ष का कारण क्या? तो उसका बीज, है ना। उसी तरह से हम हैं, हमारे कारण क्या? तो हमारे माता पिता हमारे कारण, हम कार्य हैं। हमारे माता पिता क्या हैं? कारण है। किंतु हमारे माता पिता अपने माता पिता की तुलना में क्या है? वो कार्य हैं, और उनके माता पिता जो हैं वो कारण है। तो इस तरह से ये अनादि परंपरा, अनादि अनंत ऐसी परंपरा कार्य कारण की हमको जगत में सर्वत्र दिखाई देती है। किंतु परमात्मा के विषय में परमात्मा का कोई कारण नहीं है। परमात्मा कैसा है? तो परमात्मा जो है वो कार्य कारण विलक्षण है। न वो किसी का कार्य है, न वो किसी का कारण है। वेदांत की दृष्टि से देखें तो शुद्ध सच्चिदानंद घन परमात्मा न किसी का कारण है, न किसी का कार्य है। कार्य कारण विलक्षण होते हुए भी अपनी माया शक्ति के साथ संयुक्त होकर वो सर्वशक्तिमान ऐसा ईश्वर बन जाता है और उसके लिए कुछ भी करना, कुछ भी करना जो है, कर्तुम अकर्तुम अन्यथा कर्तुम, ऐसी शक्ति से संपन्न होने के कारण परमात्मा के लिए, ईश्वर के लिए कोई भी कार्य असंभव नहीं है। ठीक है, तो इसलिए अब हम ये देखते हैं कि परमात्मा, ईश्वर और उसके जो अवतार हैं, उसके जो अवतार हैं, विविध अवतार हैं, राम कृष्ण इत्यादि, हनुमान इत्यादि जो अवतार हैं, उन अवतारों के द्वारा जो अलौकिक ऐसी क्रियाएं हमको दिखाई देती हैं, वो जो है उस शक्ति का, उसकी जो सर्वशक्तिमत्ता है, उसका वो आविष्कार है और उसका आविष्कार होने के कारण उसके, उसके, उसकी कार्य कारण परंपरा का ज्ञान हमको न होने के कारण हम परमात्मा की उस लीला से आश्चर्यचकित होते हैं, अभिभूत होते हैं और जो है उस परमात्मा की लीला को हम एक चमत्कार मानकर जो है उस, उससे हम, हमको एक प्रकार का, एक प्रकार का आश्चर्य होता है, एक प्रकार की अभिभूति होती है कि हमारा जो परमात्मा है, हमारा जो आराध्य है, हमारा जो दैवत है, हमारा जो इष्ट है, हमारा जो लक्ष्य है, उसके, उसके अंदर वो जो है सर्वशक्तिमान है। इस बात का ज्ञान होने के कारण हमको अत्यंत आनंद की प्राप्ति होती है। तो इसलिए जो है ये कहना कि भगवान राम के चरित्र में चमत्कार कम है, भगवान कृष्ण के चरित्र में ज़्यादा है, ये सारी जो बातें हैं ये मूर्खता की बातें हैं, ये इसका कोई आधार नहीं है, ये ऐसे ही बेकार की बात है। क्योंकि ऐसा है, परमात्मा तत्व एक है, राम और कृष्ण में भेद ही नहीं है, राम और कृष्ण में भेद ही नहीं है। तो भेद न होने के कारण किसी अवतार ने परमात्मा ने कुछ लीला दिखाई, किसी अवतार में परमात्मा ने कुछ लीला दिखाई, तो इसलिए जो है वो सारी, ये सारी बातें जो हैं बेकार की बातें हैं, इसके, इस पर ध्यान देना हमारे लिए उचित नहीं है। अब, अब प्रश्न आता है कि हमारे जो संत हैं, हमारे जो महात्मा हैं, हमारी जो विभूतियां हैं, जिनको हम परमात्मा अंश मानते हैं, ऐसे संतों के द्वारा भी उनके चरित्र में अनेक चमत्कार होते हुए हम घटित, घटित होते हुए हम देखते हैं।
जितने भी संत हैं, किसी एक संत का नाम मैं नहीं, जितने भी संत हैं, महात्मा हैं, ज्ञानेश्वर महाराज का चरित्र है कि उसके अंदर जो है उन्होंने वो भैंसे के मुख से वेद बुलवाया या दीवार चलाकर दिखा दी। तो महात्माओं के चरित्र में अनेक प्रकार के चमत्कार हमको दिखाई देते हैं। अब प्रश्न यह है कि परमात्मा जो है वो सर्वशक्तिमान है। परमात्मा क्या है? सर्वशक्तिमान है। और ये जो महात्मा हैं, ये जो संत हैं, ये जो विभूतियां हैं, वो क्या हैं? वो मानव शरीर धारण करने वाले हैं। वो क्या है? मानव शरीर धारण करने वाले। अब मानव शरीर धारण करने वाला व्यक्ति क्या ऐसे चमत्कार कर सकता है? ये प्रश्न है। क्या ऐसे चमत्कार मानव शरीर धारण करने वाला व्यक्ति कर सकता है? हम देखते हैं कि ये अनेक अलौकिक पुरुष हमारे यहाँ भारतवर्ष में हुए, जिन्होंने अनेक चमत्कार किए, अनेक चमत्कार किए। अब फिर पुनः जब चमत्कार की बात आती है तो पुनः चमत्कार यानी क्या? जिसके कारण का ज्ञान हमको न हो वो चमत्कार, जिसके कारण का ज्ञान हमको न हो वो चमत्कार। और चमत्कार को नमस्कार है। मैंने जैसे कहा शुरू में कि भगवान राम और भगवान कृष्ण के चरित्र के संबंध में जिस प्रकार लोग वाद विवाद करते हैं, उसी तरह संतों के विषय में भी करते हैं कि अमुक संत ने अमुक चमत्कार किया, अमुक संत ने किया क्या, अमुक संत ने अमुक शक्ति दिखलाई, अमुक ने दिखलाया क्या। इस प्रकार के प्रश्न लोगों के मन में भ्रम उत्पन्न करते हैं, भ्रांति उत्पन्न करते हैं। अब ऐसा है कि देखिए, हमारे यहाँ योग शास्त्र में सिद्धियों का वर्णन है। योग शास्त्र में सिद्धियों का वर्णन है। और पतंजलि महामुनि ने अपने योग सूत्रों में कहा कि जन्मौषधि मंत्र तंत्र तपः समाधिजा सिद्धया। पतंजलि मुनि ने इन चमत्कारों के लिए जो नाम दिया वो नाम है सिद्धि। सिद्धया यानी क्या? तो सिद्धियां, सिद्धि का बहुवचन। जन्मौषधि मंत्र तपस समाधिजा सिद्धया, ऐसा योग शास्त्र का सूत्र है। तो ये सिद्धियां कैसे प्राप्त होती हैं? तो पतंजलि मुनि कहते हैं जन्म से, औषधि से, मंत्र से, समाधि से ये सिद्धियां प्राप्त होती हैं।
जन्म से कैसे होती हैं? तो जन्म से ऐसे होती हैं कि पूर्व जन्म के पुण्यों के कारण, पूर्व जन्म के संचित पुण्यों के कारण जो है, कोई महात्मा जब पुनः देह धारण करता है, पुनः शरीर को प्राप्त होता है, तो वो पूर्व जन्म के उसके जो संस्कार हैं, पूर्व जन्म की उसकी जो साधना है, पूर्व जन्म के उसके जो पुण्य हैं, उन पुण्यों के फल पर वो सिद्धियों को प्राप्त होता है। दूसरी बात क्या, तो सिद्धि के लिए दूसरा साधन बताया औषधि। अब औषधि तो ऐसा है कि आप देखिए आजकल मेडिकल साइंस जो है कितना आगे बढ़ा हुआ है। औषधियां, ऐसी ऐसी औषधियां हैं, ऐसे ऐसे रोग हैं और उन रोगों पर मात देने वाले औषध हैं। तो औषध जो हैं वो एक प्रकार की सिद्धि ही है, एक प्रकार का चमत्कार है, एक प्रकार की, एक प्रकार का महद आश्चर्य है। औषधियाँ जो है ना वो बड़ी चमत्कारी होती है। हाँ? किसी आदमी को बुखार आ जाए, किसी आदमी को बुखार आ जाए, आपने उसको एक क्रोसिन की गोली खिला दी। अब एक क्रोसिन की गोली खिलाने के बाद 20 मिनट के अंदर उस आदमी का बुखार उतर जाता है। है कि नहीं चमत्कार? 15 मिनट के अंदर उस आदमी का बुखार उतर जाता है। है कि नहीं चमत्कार? है? अभी अपना कोरोना है, है? अब ये कोरोना, अब इस कोरोना की वैक्सीन आ रही है, उसकी दवाइयाँ आ रही हैं, उसकी अनेक औषधियाँ प्रचलित हो गई हैं। तो वो सारी औषधियाँ, अब वो औषधियाँ जो हैं वो कोरोनाग्रस्त को रोग से मुक्त करती हैं कि नहीं? है कि नहीं चमत्कार? तो औषधि भी एक सिद्धि है। उसके बाद क्या? उसके बाद मंत्र है। मननात् त्रायते इति मंत्रः। तो मंत्र से भी सिद्धि की प्राप्ति होती है। और अंततः पतंजलि मुनि ने कहा कि समाधि जा सिद्धया, समाधि, समाधि के द्वारा जब वो परमात्मा से एक रूप हो जाता है, वो संत, वो महात्मा, वो विभूति, जब समाधि के द्वारा ध्यान के, ध्यान के माध्यम से, समाधि के द्वारा जब वो परमात्मा से एक रूप हो जाता है तो क्या हो जाता है? एक रूप होना यानी क्या? देखिए, मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ, एक उदाहरण देता हूँ कि मान लीजिए एक बल्ब है, मान लीजिए एक बल्ब है, ठीक है। अब उस बल्ब में प्रकाशित होने का सामर्थ्य है क्या? बल्ब अपने आप प्रकाशित होता है क्या? एक बल्ब है, एक वायर उसको लगी हुई है, एक वायर है, तार है, बल्ब है, होल्डर के अंदर बल्ब बिठाया हुआ है। अब वो बल्ब जो है स्वयं प्रकाशित हो सकता है क्या?
नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। किंतु जब उस बल्ब का कनेक्शन विद्युत शक्ति के साथ हो जाता है, उस बल्ब का कनेक्शन जब विद्युत शक्ति के साथ हो जाता है, उस समय वो बल्ब जो है जिसके अंदर स्वयं प्रकाशित होने का सामर्थ्य नहीं है, वो बल्ब स्वयं प्रकाशित हो जाता है। किसके सामर्थ्य से होता है, किसकी शक्ति से होता है? तो वो परमात्मा की जो सर्वशक्तिमत्ता है, उस सर्वशक्तिमत्ता से एकरूपता होने के कारण, परमात्मा की सर्वशक्तिमत्ता से एकरूपता होने के कारण इसके अंदर जो अल्प सामर्थ्यशाली ऐसा देह है, इस देह के अंदर अलौकिक ऐसे सामर्थ्य, अलौकिक ऐसी सिद्धि जो है उसके अंदर प्रकट होती है, उसके अंदर प्रकट होती है। तो इसलिए हम ये देखते हैं कि संतों के चरित्र में, महात्माओं के चरित्र में, महान जो विभूतियां हमारी हुई हैं आध्यात्मिक, उनके चरित्र में हमको ऐसे अनेक चमत्कृतिपूर्ण घटनाएं जो हैं, ऐसी अनेक घटनाएं हमको देखने को मिलती हैं जिनके ऊपर सहसा विश्वास करना अत्यंत कठिन है। प्रभु महाराज के चरित्र में एक घटना है कि बीदर के कुछ दुष्ट यवनों ने प्रभु महाराज की परीक्षा लेने के उद्देश्य से उनको अपने यहाँ भोजन के लिए निमंत्रित किया। प्रभु महाराज जो हैं वो सभी मतों में, सभी संप्रदायों में, सभी धर्मों में समता की दृष्टि रखते थे, इसीलिए उन्हें सकल मताचार्य कहा जाता है। उनके जो यवन भक्त हैं उनको पीरान पीर दस्तगीर के नाम से जानते हैं। तो बीदर के यवनों ने, कुछ दुष्टों ने मिलकर एक षड्यंत्र रचा और षड्यंत्र रच, रचकर प्रभु महाराज को अपने यहाँ भोजन के लिए निमंत्रित किया और ये भी कहा कि महाराज श्री आप पधारें तो अपने साथ अपने पूरे शिष्य परिवार को, अपने सरे सभी शिष्यों को साथ में लेकर आए। तो प्रभु के शिष्यों में सभी धर्मों के, सभी वर्णों के, सभी जातियों के लोग थे। उसमें कुछ ब्राह्मण थे, कुछ क्षत्रिय थे, कुछ शूद्र थे, कुछ वैश्य थे। सारे सारे भक्त परिवार को लेकर प्रभु महाराज जो हैं नियत समय पर जहाँ निमंत्रण दिया गया था वहाँ पहुँचे। दुष्टों ने अत्यंत समारंभ पूर्वक प्रभु महाराज का स्वागत किया। कपट नाटक था। अत्यंत समारंभ पूर्वक प्रभु महाराज का स्वागत किया, बड़े ठाट बाट से प्रभु महाराज को बिठाया और उसके बाद फिर कहा कि अब भोजन जो है आप करें, हम भोजन समर्पित करते हैं, आप भोजन करें। प्रभु महाराज ने कहा ठीक है।
तो भोजन के थाल जो हैं वो अनेक थालों में अनेक प्रकार के व्यंजन, जिसके अंदर मांस के पदार्थ, मद्य मांस इत्यादि अभक्ष्य पदार्थ जो हैं वो ढक कर लाए गए और प्रभु महाराज के सामने रखे गए। प्रभु महाराज ने उन यवनों के कपट को जान लिया था और प्रभु महाराज के जो शिष्य परिवार था, भक्त लोग थे, वो बड़े चिंतित कि अब क्या होगा। अब अगर प्रभु महाराज उस अन्न का तिरस्कार करें, कहें कि मैं ये नहीं खाऊंगा, तो क्या हो जाएगा? फिर उनकी समता के ऊपर प्रश्न खड़ा हो जाएगा, उनकी समदृष्टि के ऊपर प्रश्न खड़ा हो जाएगा। और अगर प्रभु महाराज उस अभक्ष्य का भक्षण करें, उसको खा लें, तो क्या हो जाएगा? तो धर्म की हानि होगी। अब क्या करें? वस्त्र ढका हुआ है, प्रभु महाराज के सामने थाल रखा हुआ है, मद्य मांस इत्यादि अभक्ष्य पदार्थ उस थाल के अंदर है। प्रभु महाराज ने कुछ नहीं किया। प्रभु महाराज ने क्या किया? अपने योग दंड का स्पर्श किया और कहा, अवधूत चिंतन श्री गुरुदेव दत्त। वस्त्र हटाया गया। तो वहां खड़े हुए लोगों ने आश्चर्यचकित होकर देखा कि जितने सारे पदार्थ थे वो सारे दूध, फल, मिठाई इत्यादि में परिवर्तित हो गए। म्लेच्छे आणिली मद्य मांस कुसुमे दुग्धाकृति होत से। तो वो सारे पदार्थ जो हैं वो फल फूल मिठाई में परिवर्तित हो गए। प्रभु महाराज ने अत्यंत आनंदपूर्वक उन वस्तुओं को ग्रहण किया। सारे लोग आश्चर्यचकित हो गए। बड़ा चमत्कार हुआ, बड़ा चमत्कार हुआ। जो यवनों का कपट था, वो कपट जो है, वो उनका षड्यंत्र जो है वो खुल गया। पश्चाताप हुआ, क्षमा याचना की, सारा भाग जो है चरित्र के अंदर विस्तार पूर्वक दिया गया है। अब, अब देखिए ये जो चमत्कार है, इस घटना का विश्लेषण अगर हम करें तो देखिए कि गाय के रक्त मांस से ही दूध की उत्पत्ति होती है। गाय के रक्त मांस से ही दूध की उत्पत्ति होती है, ठीक है।
अब वहां जो थाल के अंदर था वो क्या था? तो वो गोमांस ही था, गोमांस था। प्रभु ने क्या किया? उस रक्त मांस से फिर दूध की उत्पत्ति की। है? तो इसमें वैज्ञानिक दृष्टि से अगर देखें तो रक्त मांस से दूध की उत्पत्ति होती है, ये सिद्धांत है। रक्त मांस से दूध की उत्पत्ति होती है, ये सिद्धांत है। अब वो गाय के शरीर के अंदर होती है या गाय के शरीर के बाहर होती है, ये अलग विषय है। प्रभु ने क्या किया? प्रभु ने अपनी सत्ता से, अपने सामर्थ्य से वो जो वैज्ञानिक प्रक्रिया है उसी प्रक्रिया को वहां पर क्षणार्ध में घटित कर दिया। बस क्षणार्ध के अंदर घटित कर दिया। क्या हुआ? तो मांस से रक्त की उत्पत्ति, मांस से दूध की, गाय के शरीर के अंदर जो रक्त मांस मज्जा इत्यादि है उसी से दूध की उत्पत्ति होती है। वहां भी क्या था? वहां भी रक्त मांस ही था, उसी से दूध की उत्पत्ति कर दी। तुम लेच्छे आणली मध्य मांस कुसुमे दुग्धाकृति हो तसे, ये जो वचन है प्रभु चरित्र में, वो जो है अत्यंत प्रभु महाराज ने वहां क्या किया? तो वो जो काल लगता है, गाय को घास खाने के बाद उसका रक्त मांस बनकर उसका फिर दूध बनने में जो समय लगता है, जो काल लगता है, उस काल को प्रभु महाराज ने छोटा कर दिया और क्षणार्ध के अंदर जो है वहाँ दूध इत्यादि, मिठाइयाँ इत्यादि पदार्थ बन गए। अब देखिए, अब ये जो चमत्कार है इसके कारण का ज्ञान हमको नहीं है, इसके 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 कारण मीमांसा हम नहीं कर सकते। और दूसरी बात क्या? दूसरी बात कनेक्शन की बात, दूसरी बात समाधि जा सिद्धया का, तो सतत जिसका परमात्मा से जो सतत युक्त है, जो परमात्मा से सतत युक्त है, तो उस सतत युक्त होने के कारण जो है परमात्मा की जो सर्वशक्तिमत्ता है वो इन अवतारी पुरुषों के माध्यम से, इन विभूतियों के माध्यम से इस प्रकार से प्रकट हो जाती है। इसमें आश्चर्य की कोई बात नहीं है। उसी तरह से प्रभु महाराज के चरित्र में एक और घटना, एक घटना क्या, तो बैठे बैठे यहाँ Maniknagar में बैठे बैठे प्रभु महाराज ने समुद्र के अंदर किसी एक जहाज को तूफान से बचाया, तूफान से बचाया। ये चरित्र में अत्यंत प्रसिद्ध ऐसी घटना है। दयालदास नामक व्यापारी था, उसका जहाज जो है डूब रहा था और वो तूफान के अंदर घिर गया। उसने प्रभु महाराज का स्मरण किया। प्रभु महाराज ने यहाँ बैठे बैठे जो है अपने हाथ ऊपर किए और उस जहाज को बचाया। अब जब वो दयालदास आया वापस प्रभु महाराज के पास अपनी कृतज्ञता को व्यक्त करने के लिए, और नमस्कार करने के लिए, धन्यवाद ज्ञापित करने के लिए जब वो आया, तब प्रभु महाराज ने आश्चर्य व्यक्त किया, बोले क्या हुआ? उसने कहा महाराज ऐसा है कि मेरा जहाज संकट में फंस गया था, तूफान के अंदर फंस गया था और मैंने आपका स्मरण किया और ये जहाज जो है मेरा बच गया, मेरा लाखों की संपत्ति बच गई, मेरा अमुक हुआ तमुक हुआ वगैरह वो बताने लगा। तो प्रभु महाराज ने स्वयं आश्चर्य व्यक्त किया। प्रभु महाराज अच्छा, बोले ऐसा हुआ, मुझे नहीं मालूम। प्रभु महाराज ने कहा मुझे नहीं मालूम। तो ऐसा है कि संतों के हाथ से जो है वो चमत्कार घटित हो जाते हैं, उनको करने की आवश्यकता नहीं है, उनको करने की आवश्यकता नहीं है, वो अपने आप घटित होते हैं, अपने आप घटित होते हैं और अपने आप घटित होते हैं। और कभी-कभी तो कभी-कभी तो क्या प्रायः ये जो संत हैं, जो महा-, महात्मा हैं, इनको ऐसा हुआ इस बात का भान भी नहीं रहता, ऐसा हुआ इस बात का भान भी नहीं रहता। वो तो प्रभु महाराज तो हमेशा अच्छा, दत्त प्रभु ने ऐसा किया, अच्छा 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 अच्छा। जब भी कोई घटना ऐसी घट जाती थी तो हंस देते थे प्रभु महाराज, हंसते थे, कहते थे कि अच्छा प्रभु ने ऐसा किया, दत्त प्रभु ने ऐसा किया। तो वहां क्या है कि उस घटना का कर्तृत्व जो है, अहंकार विमूढ़ आत्मा कर्ता अहमिति मन्यते, जो अहंकार से विमूढ़ आत्मा है वो मैं करता हूं ऐसा मानता है। किंतु जहां पर ममता और अहंता पूर्णतः समाप्त हो जाती है, ऐसे अवतारी पुरुषों के जीवन में सहजतया ऐसी अनेक घटनाएं हुआ करती हैं, हुआ करती हैं, जिनके विषय में उनके कारण का ज्ञान न होने के कारण हम उसको एक चमत्कार मान बैठते हैं। ठीक है, अब, अब प्रश्न ये आता है कि ऐसे जो संत हैं, ऐसी जो विभूतियां हैं जिनको हम अपने सद्गुरु के रूप में चुनते हैं, तो उनमें भी सर्वसाधारणतया हमको ऐसा लगता है कि हमारा जो गुरु है वो चमत्कारी होना चाहिए, हमारा जो गुरु है वो चमत्कारी होना चाहिए।
तो शास्त्र में ऐसा है कि चार प्रकार के गुरुओं की बात की गई है। शास्त्र में चार प्रकार के गुरुओं की बात की गई है। एक गुरु कौन? एक ऐसा जिसके पास ज्ञान भी नहीं और जिसके पास सिद्धि भी नहीं। एक गुरु ऐसा जिसके पास ज्ञान भी नहीं और जिसके पास सिद्धि भी नहीं, ऐसा गुरु ये केवल नाटक ही होता है। ये क्या होता है? ये नाटक ही होता है और प्राय एक छोटा मोटा जादूगर होता है। प्राय क्या? एक छोटा मोटा जादूगर होता है, उसके पास कोई सिद्धि नहीं होती, किंतु वो एक छोटा मोटा जादूगर होता है। हाथ की सफाई से थोड़े से खेल दिखाता है और थोड़े से खेल दिखाकर मूर्ख लोगों को भ्रमित करके अपना चेला वेला बनाकर अपनी दुकान चलाता रहता है। तो एक प्रकार का तो ये हुआ। शिष्यासी न करवी साधन न करवी इंद्रिय दमन, ऐसे गुरु अडक्याचे तीन मिळाले तरी त्यजावे। हमारे रामदास स्वामी महाराज ने बड़ा सुंदर कहा। तो ऐसा एक प्रकार का गुरु होता है, दिखाई देता है जगत में, सर्वत्र दिखाई देता है। और कुछ दिनों तक अपनी दुकान चलाने के बाद उसका जो रहस्य है, उसका जो भांडा है, वो फूट जाता है। फिर कहाँ दिखाई देता है वो? फिर अमुक जेल में, तमुक जेल में, तमुक जेल, जेल में, वहाँ जेलों में इधर उधर जो है वो उनका वास जो है <laughs> वो कारावास में हो जाता है, लोगों को धोखा देने के आरोप। तो जिसके पास ज्ञान भी नहीं, जिसके पास सिद्धि भी नहीं, ऐसा एक गुरु जो है समाज में हमको दिखाई देते, ऐसे गुरु जो हैं ऐसे हमको दिखाई देते। उसके बाद ऐसे भी गुरु ऐसे भी दिखाई देते हैं हमको जिनके पास केवल सिद्धि है किंतु ज्ञान नहीं। जन्मौषधि मंत्र तपस समाधि जा सिद्धया, अपनी साधना के बल पर, अपने अनुष्ठान के बल पर कुछ सिद्धियां कुछ लोगों को प्राप्त हो जाती हैं, किंतु उनके पास ज्ञान नहीं। सिद्धि है, ज्ञान नहीं है। अब मान लीजिए ऐसा गुरु है जिसके पास सिद्धि है किंतु ज्ञान नहीं है, हमारे किस काम का? उसके पास बहुत सिद्धि है भाई, अणिमा महिमा लघिमा गरिमा, प्रा, प्रा, प्राकाम्य प्रा, प्राप्ति प्राकाम्य वशित्व ईशत्व, आठों सिद्धियां भी अगर उसके पास हों तो भी वो हमारे किस काम का?
गुरु हमको किस लिए चाहिए? गुरु हमको ज्ञान प्राप्त करने के लिए चाहिए। सिद्धि के प्रदर्शन के लिए गुरु की आवश्यकता नहीं है, हमको ज्ञान प्राप्ति के लिए गुरु की आवश्यकता है। तो जिसके पास केवल सिद्धि है, सिद्धि मात्र है और ज्ञान नहीं है, ऐसे भी लोग हैं। और तीसरी कैटेगरी कौन सी? तो तीसरा प्रकार ऐसा है कि जिनके पास ज्ञान है किंतु सिद्धि नहीं है। जिनके पास ज्ञान है किंतु सिद्धि नहीं है, ऐसा गुरु, ऐसा गुरु चलेगा, ऐसा गुरु जो है वो चलेगा। क्यों चलेगा? क्योंकि हमारा काम बन रहा, बाकी उसको सिद्धि है क्या नहीं, हमको क्या मतलब। उस गुरु को सिद्धियाँ प्राप्त हैं या नहीं हैं, इससे हमारा क्या मतलब। हम आम से हमको मतलब, गुठली से क्या लेना, तो हमको जो है उसके ज्ञान से मतलब है। तो ऐसा गुरु जो है जिसके पास ज्ञान है किंतु सिद्धि नहीं है, वो जो है हमारे काम का है। और अंततः चौथा जो है वो कैसा होता है, उसके पास सिद्धि भी है, उसके पास ज्ञान भी है, उसके पास सिद्धि भी है और उसके पास ज्ञान भी। तो ऐसे चार प्रकार के लोग हमको दिखाई देते हैं समाज के अंदर। तो सर्वश्रेष्ठ क्या? तो सर्वश्रेष्ठ जिसके पास ज्ञान है, जिसके पास सिद्धि है, वो जो है वो सर्वश्रेष्ठ है। ऐसा सद्गुरु भाग्य से प्राप्त होता है। ऐसा ना भी मिले, ऐसा सद्गुरु जो है जो सिद्धि और ज्ञान दोनों से युक्त, ऐसा ना भी मिले तो भी जो ज्ञान से युक्त है ऐसे सद्गुरु का वर्णन करना चाहिए। किंतु कदापि केवल सिद्धि वाले के पीछे अथवा केवल जादू वाले के पीछे लगना जो है वो हमारे किसी भी काम का नहीं है। वो हमारा नुकसान ही करता है, उल्टा हमारे को भ्रम में डालता है, हमको भ्रांति में डालता है। अपितु हमारा किसी प्रकार का कोई आध्यात्मिक लाभ इन लोगों के पीछे लगने से नहीं होता। ये बात आप ध्यान में रखिए। अब जो है ये जो चमत्कार होते हैं, हमको ऐसा लगता है कि ये चमत्कार केवल परमात्मा ईश्वर कर सकता है, ये चमत्कार जो है केवल साधु संत महात्मा कर सकते हैं। हम साधारण लोग जो हैं हम कुछ नहीं कर सकते ऐसा लगता है। किंतु आप देखिए कि सबसे बड़ा चमत्कार जो है, सबसे अधिक चमत्कार जो है, वो हम साधारण मनुष्य करते रहते हैं। हम साधारण मनुष्य, हमारा जो देह है, हमारा जो देह है वो कितना बड़ा चमत्कार है, कितना बड़ा चमत्कार। सोचिए कि दो अणुओं के सम्मेलन के कारण, शुक्र और रज के सम्मिलन के कारण ये इतना बड़ा देह बना। सोचिए कितना बड़ा चमत्कार है, सोचिए आप कितना बड़ा चमत्कार है। शुक्र और रज के अणुओं के सम्मिलन के कारण जो है ये इतना बड़ा शरीर बना। अब इस शरीर के अंदर क्या-क्या चमत्कार है? इस शरीर के अंदर चमत्कार ऐसा है कि ये वृद्धि को प्राप्त होता है, ये बढ़ता है। लोग कहते हैं ना कि वो कहते हैं चमत्कार क्या, तो एक अमुक महादेव है, कहाँ तो कहीं किसी पर्वत में एक महादेव है। तो महादेव क्या है? वो पत्थर का जो महादेव है, शिवलिंग जो है, वो हर साल एक चावल के दाने के बराबर जो है वो बढ़ता है। या कोई गणपति है कहीं, वो गणपति जो है वो वृद्धि को प्राप्त, एक, एक चावल के दाने के बराबर उनकी हाइट जो है बढ़ती रहती है। अरे वो किसने मापा? यहाँ पर प्रतिक्षण बढ़ रहा, यहाँ प्रतिक्षण जो है हाइट भी बढ़ रही है और वेट भी बढ़ रहा है, वजन भी बढ़ रहा है। यहाँ प्रतिक्षण जो है ये शरीर वृद्धि को प्राप्त हो रहा है, और जैसे जैसे वृद्धि को प्राप्त हो रहा है वैसे वैसे क्षय हो रहा है, वैसे वैसे क्षय हो रहा है। अब इसके अंदर कितना सामर्थ्य, इसके अंदर कितनी शक्ति है, इसके अंदर खाने की शक्ति, इसके अंदर पीने की शक्ति, इसके अंदर चलने की शक्ति, इसके अंदर बोलने की शक्ति, इसके अंदर समझने की शक्ति, इसके अंदर सुनने की शक्ति, इसके अंदर विचार करने की शक्ति, इसके अंदर स्मरण रखने की शक्ति, हाँ, इसके अंदर क्रोध, इसके अंदर काम, इसके अंदर लोभ, इसके अंदर मोह, ये सारी चीजें इसके अंदर, इस सारे शरीर के अंदर। ये जो चमत्कार है, इस देह का जो चमत्कार है, वो विश्व का सबसे बड़ा चमत्कार है। इससे बड़ा कोई चमत्कार नहीं हो सकता। इससे बड़ा जो है कोई चमत्कार नहीं हो सकता। देह का जो चमत्कार है वो सबसे बड़ा चमत्कार है। और उस चमत्कार को करने वाला कौन? मैं। मैं कर रहा हूं उस चमत्कार। देखिए, चमत्कार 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 की बात करते हैं लोग। आज से पच्चीस साल पहले आ, किसी ने कल्पना की थी क्या वीडियो कॉलिंग होगी, मोबाइल फोन होगा? हाँ, सौ साल पहले किसी ने कल्पना की थी क्या ये वीडियो कैमरा और ये मोबाइल फ़ोन, ये रेलवे, ये कार, ये हवाई जहाज़, ये रॉकेट, ये बुलेट ट्रेन, ये सारी चीज़ें होंगी, ऐसी किसी ने कल्पना की थी क्या? हमारे यहाँ कहते हैं कि Maniknagar में जब सबसे पहले लाइट आई उन्नीस सौ बासठ में जब सबसे पहले इलेक्ट्रिक लाइट आई तो गांव के लोग चमत्कृत हो गए। क्या दीवार के ऊपर एक खटके को दबाने से कमरे के अंदर प्रकाश हो जाता है? चमत्कार हो गया, चमत्कार हो गया। क्यों? क्योंकि कारण का ज्ञान नहीं, क्योंकि कारण का ज्ञान। तो जब कारण का ज्ञान होता है तो उस समय सारे चमत्कार जो हैं वो समझ में आने लग जाते हैं, सारे चमत्कार समझ में आने लग जाते हैं। और मैं जैसा आपको बता रहा था कि ये मानव देह का जो चमत्कार है, मानव देह का जो चमत्कार है वो ऐसा चमत्कार है, ऐसा चमत्कार है कि वास्तव में देखा जाए तो मनुष्य क्या है, एक पशु है। कुत्ते में, बिल्ली में, गधे में, घोड़े में, मनुष्य में फर्क क्या है? आहार निद्रा भय मैथुनंच सामान्य में तत् पशुभिर्नराणाम। हमारे में, कुत्ते में, गधे में, घोड़े में क्या फर्क है? कुछ नहीं है, पशु है, हम भी पशु है, वो भी पशु। किंतु मनुष्य को परमात्मा ने जो बुद्धि दी है, बुद्धिर्हि तेषाम अधिको विशेषा, जो बुद्धि दी है वो सबसे बड़ा चमत्कार। ये सारे जितने आविष्कार हैं ना, हम इनको, अब मेरे सामने ये वीडियो कैमरा लगा हुआ है, ये एक प्रकार का चमत्कार है। ये मेरे सामने माइक रखा हुआ है, ये एक प्रकार का चमत्कार है। हवाई जहाज है, वो एक प्रकार का चमत्कार। किंतु ये सोचिए कि इन यंत्रों को बनाने वाली जो बुद्धि है, उस बुद्धि का चमत्कार कितना बड़ा है। इन यंत्रों को बनाने वाली जो बुद्धि है, जिसने इन यंत्रों का आविष्कार किया और सफलतापूर्वक इन यंत्रों को चला रहे हैं, उस यंत्र को चलाने वाली बुद्धि जो है, उस बुद्धि का चमत्कार कितना बड़ा। इसलिए कठोपनिषद में एक स्थान पर एक मंत्र आता है, इंद्रियेभ्यः परा ह्यर्था अर्थेभ्यश्च परम मनः मनसस्तु परा बुद्धिर् बुद्धेरात्मा महान परः। इंद्रियेभ्यः परा ह्यर्था, इंद्रियां जो है वो स्वयं शक्तिशाली है, वो एक प्रकार का चमत्कार। देखिए हाथ में कितनी शक्ति है, हाथ में उठाने की शक्ति है, लेने की शक्ति है, देने की शक्ति है, स्पर्श करने की शक्ति है, ये एक प्रकार का चमत्कार है। आंखों में देखने की शक्ति है, कानों में सुनने की शक्ति है, जिह्वा में रस को चखने की शक्ति है, जिह्वा में बोलने की शक्ति है। तो ये सारे जो हैं इंद्रियों के अंदर हमारे यहाँ शक्ति है, वो एक प्रकार का चमत्कार। और इन इंद्रियों से भी, इन इंद्रियों के जो विषय हैं वो विषय अधिक चमत्कृतपूर्ण है। इन इंद्रियों से भी इंद्रियों के जो विषय हैं वो विषय जो है वो अधिक सामर्थ्यशाली है। और अर्थेभ्यश्च परम मनः, और वो विषय हैं उन विषयों से भी मन ज्यादा शक्तिशाली है।
इंद्रिय, इंद्रियों के विषय, उन विषयों से भी मन जो है अर्थेभ्यश्च परम मनः, मन जो है वो उससे भी अधिक शक्तिशाली है, उससे भी अधिक शक्तिशाली है। मन के अंदर कितना सामर्थ्य है, मन के अंदर इतना सामर्थ्य है कि यहाँ मैं अब बैठा हुआ हूँ तो इस क्षण जो है मैं बंबई जाकर वापस आ सकता हूँ। कहते हैं कि सूर्य की रोशनी को पृथ्वी तक पहुँचने में करीब आठ या नौ मिनट का समय लगता है। सूर्य से रोशनी की किरण निकली तो पृथ्वी तक पहुँचने में आठ या नौ मिनट का समय लगता है, किंतु मन को सूर्य तक जाकर आने में एक सेकंड में आठ बार जाकर आता है। एक सेकंड में आठ बार हमारा मन जो है वो सूर्य तक जाकर वापस आ सकता है। तो मन के अंदर इतनी शक्ति है। देखिए, ये सारी जो सृष्टि है ना, ये सारा बहुत बड़ा चमत्कार है, ये बहुत बड़ा चमत्कार है। जिस पृथ्वी के ऊपर हम बैठे हुए हैं, हैं? इस पृथ्वी के ऊपर हम बैठे हुए हैं, वो पृथ्वी अपनी धुरा पर एक हजार मील प्रति घंटा की रफ्तार से घूम रही है। कल्पना कीजिए आप, आपकी कार जो है 120 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से सड़क के ऊपर से गुजरती है तो घबराहट होने लग जाती है आपकी कार। या रेलवे जो है 100 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़े तो कभी-कभी घबराहट होने लग जाती है। किंतु पृथ्वी जो है वो अपनी धुरा पर एक हजार मील प्रति घंटा की रफ्तार से घूमती है और अपनी धुरा पर एक हजार मील प्रति घंटा की रफ्तार से घूमते हुए ये पृथ्वी जब सूर्य के इर्द गिर्द चक्कर लगाती है तो साठ हजार मील प्रति घंटा उसकी स्पीड होती है। कितनी? कितनी? Sixty thousand miles per hour. ऐसी घूमने वाली पृथ्वी के ऊपर हम लोग स्थिर बैठे हैं। ऐसी घूमने वाली घूमने वाली जो पृथ्वी है, उस पृथ्वी के ऊपर हम लोग स्थिर बैठे हैं, ये कितना बड़ा चमत्कार है। हाँ, कहीं आपने किसी ने कागज निकाला, किसी ने फूल निकाला, किसी ने विभूति निकाली, किसी ने अंगूठी निकाली, इसको हम चमत्कार मानते हैं। किंतु <clears throat> साठ हजार मील प्रति घंटा की रफ्तार से जो है सूर्य की परिक्रमा करने वाली जो पृथ्वी है, उस पृथ्वी के ऊपर हमको ऐसा लगता है कि हम स्थिर बैठे हुए हैं। ये बहुत बड़ा चमत्कार है, ये बहुत बड़ा चमत्कार है।
और ये मन की बात मैं आपको बता रहा था, मन जो है बड़ा शक्तिशाली, संकल्प करता है, विकल्प करता है, हाँ, स्मृति है, उसके बाद स्मृतियों का संयोजन है, सुख को अनुभव करता है, दुख को अनुभव करता है। ये सारी, ये सारा चमत्कार है। इस, ये, ये, ये इसकी कारण परंपरा हमको ज्ञात नहीं है। ऐसा क्यों होता है हम नहीं बता सकते। मन दुखी क्यों होता है नहीं बता सकते, मन सुखी क्यों होता है नहीं बता सकते। सोते हैं हम, सोते हैं, जागते हैं, नींद से जागते हैं। नींद से जागना अपने आप में पर एक बहुत बड़ा कमाल है, एक बहुत बड़ा चमत्कार है। हम भोजन करते हैं, भोजन करते हैं, अन्न पच जाता है। वो देखिए किसी मूर्ति है, मान लीजिए एक मूर्ति है, हाँ, एक मूर्ति, उस मूर्ति के मूर्ति मूर्ति का मान लीजिए पेट खाली है, उसके अंदर आपने रोटी, चपाती, दाल, चावल, सब्जी, तरकारी आपने डाली, किसके अंदर? मूर्ति के अंदर, ठीक है। अब मूर्ति के मुंह के अंदर डाली और पेट में जाके बैठ गया, क्या हुआ शाम तक? कुछ नहीं, वो जैसा का वैसा रहेगा, सड़ेगा, दुर्गंध आएगी। किंतु मनुष्य के शरीर के अंदर या पशुओं के शरीर के अंदर, प्राणियों के शरीर के अंदर जो भी अन्न हम खाते हैं, वो अन्न खाने के बाद उसका रक्त बनता है, उसका, उसकी मज्जा बनती है, उसका मांस बनता है, उसकी अस्थियां बनती हैं, उससे धातुएं बनती हैं, उससे अनेक प्रकार के रसायन बनते हैं शरीर के अंदर। ये सारा जो कुछ होता है वो कहाँ से होता है, कैसे होता है, वो, वो कैसे होता है, वो एक चमत्कार है, वो एक चमत्कार है। इसलिए श्रुति कहती है मनसस्तु परा बुद्धि। मन, मन से भी बड़ा चमत्कार क्या? तो मन से बड़ा चमत्कार बुद्धि, मन से भी बड़ा चमत्कार बुद्धि है। देख रहे हैं जगत में ये सारे जितने आविष्कार, ये सारा जो कुछ चल रहा है, रेलवे है, हवाई जहाज है, कैमरे हैं, आपके मोबाइल फ़ोन हैं, मोबाइल फ़ोन के अंदर अलग अलग ऐप हैं, अलग अलग तरीके के उसके अंदर सुविधाएं हैं, हाँ, ये सारी चीज़ें जो हैं, ये सारी चीज़ें बहुत बड़ा चमत्कार। और ये किसके कारण? मनसस्तु परा बुद्धे, बुद्धि के कारण। किंतु एक बात ध्यान रखिए, ये इंद्रियां, ये मन, ये बुद्धि, ये सब क्या है? ये सब जड़ है। ये कहाँ से शक्ति प्राप्त कर रहे हैं? मनसस्तु परा बुद्धि बुद्धेर आत्मा महान परा, बुद्धेर आत्मा महान परा। तो बुद्धि से भी, बुद्धि को भी शक्ति देने वाला जो है, बुद्धि को भी चालना प्रदान करने वाला जो है, वो कौन है? तो वो आत्मा। आत्मा यानी क्या? चैतन्य शक्ति, चित शक्ति। हा आत्मशक्तीचा महिमा महाराष्ट्र ने कहा।
तो आत्मा जो है, वो जो चैतन्य है, वो जो परमात्मा का स्वरूप है, वो हमारे अंदर बैठा हुआ है, वो हमारे अंदर बैठा हुआ है। किम बहुना, वही सब कुछ करा रहा है, वही सब कुछ करा रहा है। येन रूपम रसम गंधम शब्दान स्पर्शांगुश्च मैथुनान एतेनैव विजानाति किमत्र परिशिष्यते एतद्वै तत्। ऐसी कठोपनिषद की श्रुति है। ये सारा जो कुछ जानना, समझना, खाना, पीना, हंसना, बोलना, जो कुछ चल रहा है वो सब किसके कारण है? बुद्धेर आत्मा महान परा। बुद्धि से भी जो महान ऐसा आत्मा है, उस महान आत्मा की शक्ति के कारण ये सब हो रहा है, ये सब हो रहा है। देखिए कि उस आत्म तत्व को जिसने जान लिया, उस आत्म तत्व का साक्षात्कार जिसको हो गया, उस आत्म तत्व से जो संयुक्त हो गया, हा? उसके लिए कुछ भी असंभव नहीं रहता, उसके लिए कुछ भी असंभव नहीं रहता। एक छोटा सा लौकिक उदाहरण आपको देता हूं। आजकल सर्वत्र जो है, आपने सुना होगा, आपको मालूम होगा, वाईफाई नाम की एक चीज है। वाईफाई मालूम है? वाईफाई, वाईफाई यानी क्या? <clears throat> Wifi यानी <clears throat> internet का एक प्रकार जिसके द्वारा आप अपने मोबाइल फोन को इंटरनेट से जोड़ सकते हैं और जोड़ के जो है आप अपना कारोबार कर सकते, काम कर सकते हैं उसके। तो परमात्मा शक्ति कैसी है? वो वाईफाई की तरह है, आपको दिखाई नहीं देती। <clears throat> अक्सर हम लोगों को सुनते हैं क्या, तो वाईफाई नेटवर्क बहुत वीक है, वाईफाई नेटवर्क अच्छा स्ट्रांग है। तो जहां वाईफाई नेटवर्क स्ट्रांग होगा वहां आपका फोन जो है वो धड़ल्ले से चमत्कार करता चला जाए। जहां वाईफाई नेटवर्क कम होगा वहां पर वो गोल गोल घूमता रहेगा, देरी करेगा। तो वाईफाई नेटवर्क की बात, वाईफाई के अंदर एक खास बात मैंने देखी, वो वाईफाई पासवर्ड से चलता है। <clears throat> वो वाईफाई जो है वो पासवर्ड से चलता है। पासवर्ड के बिना वाईफाई नहीं चलता। उसका पासवर्ड अगर आपको ज्ञात हो तो फिर क्या, वो वाईफाई चलने लग जाता है। पासवर्ड अगर ज्ञात नहीं है तो वाईफाई चले, होते हुए भी नहीं चले। वाईफाई की जो लहरियां हैं, उसके जो वेव्स हैं वो होंगी, मगर पासवर्ड आपके पास नहीं है तो वो चलेगा नहीं। तो ऐसा है कि परमात्मा शक्ति का जो वाईफाई है है, उसको एक्टिवेट करने के लिए पासवर्ड क्या है? तो पासवर्ड भक्ति है। उसके लिए पासवर्ड क्या? तो उसके लिए पासवर्ड है भक्ति। और वो पासवर्ड आप जितनी तत्परता के साथ उसका इस्तेमाल करेंगे, उतनी तत्परता से जो है वो वाईफाई की शक्ति जो है, वाईफाई का नेटवर्क जो है, बोलते हैं ना कि वाईफाई नेटवर्क पावरफुल है या कम है, तो जैसा आप उसको अपने पासवर्ड को इस्तेमाल करेंगे उस तरह से वो वाईफाई नेटवर्क पावरफुल हो जाएगा। और वाईफाई नेटवर्क पावरफुल हो गया तो फिर जो है फिर बड़े बड़े चमत्कार होने लगे। अभी हाल ही में कल की बात, कल की बात, किसी को कुछ पेमेंट करना था, पेमेंट करना था <clears throat> तो हमारा अकाउंटेंट आया, उसने कहा महाराज जी ऐसा है कि वो सारे कंप्यूटर बंद पड़े हुए हैं, वो किसी को कुछ पेमेंट करना है। मैंने कहा कि कंप्यूटर बंद पड़े हैं, बैंक में जाना संभव नहीं है, तो पेमेंट कैसे करेगा? तो बोला आपका फ़ोन दीजिए, मैं आपके फ़ोन से जो है वो वाईफाई से जो है मैं आपका पेमेंट कर दूंगा। मैंने बोला कर, कर मुझे क्या कर। तो उसने लिया फ़ोन और वाईफाई के माध्यम से उसने जो है वाईफाई चलाया, वाईफाई के माध्यम से जो भी पेमेंट करना था वो पेमेंट उसने कर दिया। बड़ा चमत्कार हो गया। चमत्कार क्या हुआ, मैं अपनी जगह बैठा घर में, हाँ, और मेरे खाते में से एक अमुक राशि, मान लीजिए दस हज़ार रुपये, एक अमुक राशि यहाँ बैठे बैठे हैदराबाद चली गई अमुक राशि, उसके खाते में जमा हो गई। किसके? जिसको पेमेंट करना था उसके, उसके खाते के अंदर जमा हो गई। उसके खाते में जमा होके उसको सूचना मिली कि Maniknagar से दस हजार रुपये आ गए। अच्छा, और उसके बाद उसके खाते में पैसे जमा हो गए, इस बात की सूचना तुरंत मुझे मिली। <coughs> इस बात की सूचना जो है वो तुरंत मुझे मिली। तो ये सारा जो कुछ व्यवहार हुआ, ये सारा जो कुछ व्यवहार हुआ वो कितनी देर में हुआ? एक क्षण, एक your payment was successful, बस खत्म, your payment was successful. एक सेकंड के अंदर, एक सेकंड के अंदर कहाँ हैदराबाद, कहाँ Maniknagar, कहाँ रकम, कहाँ धनराशि उसके खाते में गई, इसके खाते में गई, और वो भी शाम के समय जब बैंक बंद है। बड़े आश्चर्य की बात, शाम के सात बजे बैंक बंद है, बैंक में ताला लगा हुआ है, बैंक का मैनेजर ताला लगा के गया, मगर खाते में रकम जमा हो गई। तो ये जो चमत्कार है, ये जो चमत्कार है, ये सर्वत्र होते रहते हैं। ऐसे चमत्कार, ऐसे चमत्कार जो हैं ये प्रतिक्षण होते रहते हैं, प्रतिक्षण होते रहते हैं।
इस क्षण हो रहा है। जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ तो आगे मुझे क्या बोलना है ये मुझे अंदर से प्रेरणा आती है। ये एक प्रकार का चमत्कार है, ये एक प्रकार का चमत्कार। मैं जो बोल रहा हूँ उसको आप सुन रहे हैं, सुनकर उसको समझ रहे हैं, ये एक प्रकार का चमत्कार है। तो इस प्रकार से जो है प्रतिक्षण जो है जगत में चमत्कार घटित होते रहते हैं। चमत्कार करने नहीं पड़ते, चमत्कार परमात्मा शक्ति से, परमात्मा की जो माया शक्ति है उस माया शक्ति के कारण जो है ये चमत्कार घटित होते रहते हैं, घटित होते रहते हैं। किंतु ऐसे जो चमत्कार हैं, इन चमत्कारों को जो है समझना और समझकर ये परमात्मा की शक्ति का आविष्कार है ऐसा जानकर उसका आनंद लेना, इसमें बड़ा मजा है। मजा किसमें है? वो जो पीछे सरकार जो जादूगर हैं या जो भी जादूगर लोग होते हैं उनके बड़े-बड़े शो होते हैं। भारत में तो कम, मगर विदेशों में बहुत बढ़िया बढ़िया जादू के शो होते हैं। तो वहाँ पर जो है लोग टिकट लेकर जाते हैं, हैं? टिकट लेकर जाकर सौ डॉलर का, पचास डॉलर का टिकट लेकर जाते हैं और टिकट लेकर जाकर हॉल में बैठ के चमत्कार देखते हैं कि शेर आया और शेर को जो है उसने एक पिंजरे में बंद किया और पिंजरे का दरवाज़ा खोला तो शेर की जगह हाथी निकला। ऐसे चमत्कार, ऐसे जादू, जादू के खेल जो है वो हाथ की सफाई बोलिए या नज़रबंदी के खेल बोलिए, जादूगर लोग दिखाते रहते हैं। तो ये जो है उसको देखकर जनता आनंदित होती है, उसको देखकर जनता जो है टिकट लेकर बैठती है और आनंदित होती है उस चमत्कार को देखकर, उसकी, उसका एक प्रकार का मज़ा लूटते हैं लोग। तो उसी तरह से परमात्मा हमको ये जो चमत्कार दिखा रहा है, है? हमको प्रतिक्षण जो है, हमको जो चमत्कार परमात्मा दिखा रहा है, इसका आनंद लेना है, इसका आनंद लेना है। उसकी विचिकित्सा करने में, उसके कारण को खोजने में हम कितना भी खोजेंगे उसके कारण का पता हमको नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि परमात्मा स्वयं कार्य कारण विलक्षण है, परमात्मा स्वयं कार्य कारण विलक्षण है। तो इसलिए जो है ये जो चमत्कार घटित होते हैं परमात्मा के चरित्र में, संतों के चरित्र में, हमारे आपके जीवन में ये जो चमत्कार घटित होते हैं ये परमात्मा शक्ति का आविष्कार है। ऐसा मानते हुए उन चमत्कारों के प्रति, उसका, उसके प्रति, उसके प्रति हमारी प्रतिक्रिया क्या हो, तो उसके प्रति आनंद की अनुभूति ही एक प्रतिक्रिया हो सकती है कि मेरा प्रभु जो है वो कितना सामर्थ्यशाली है, मेरा परमात्मा, मेरा ईश्वर जो है वो कितना शक्तिमान है और उससे मैं जुड़ा हुआ हूँ, तो उससे जुड़ा होने के कारण मैं भी सर्वशक्तिमान हूँ। ऐसा भाव जो है जब हम हमारे हृदय में लाएंगे तो उस समय जो है ऐसे सारे चमत्कार जो हैं वो हमारे लिए क्या हो जाएंगे, वो हमारे लिए जो है उनका जो आश्चर्य, उसके अंदर का जो एक आश्चर्य है वो आश्चर्य समाप्त हो जाएगा और ये सर्वसाधारण परमात्मा की लीला है ऐसा मानकर हम उसका आनंद लेंगे। वो आनंद लेने की बुद्धि, उस आनंद लेने की क्षमता जो है वो जो है पासवर्ड के द्वारा प्राप्त होती है। उस पासवर्ड का नाम है भक्ति। तो उस पासवर्ड को आप न भूलें। देखिए, पासवर्ड जो है ना वो कभी नहीं भूलना चाहिए। पासवर्ड अगर भूल गए तो फिर गया, फिर कुछ नहीं कर सकते। पासवर्ड को मत भूलिए। पासवर्ड क्या है? तो पासवर्ड है भक्ति। भक्ति। उस पासवर्ड को याद रखिए, उस पासवर्ड का इस्तेमाल कीजिए और इस्तेमाल करने के बाद जो है आपको जो है ऐसे अनेक चमत्कार जो है आपको अपने जीवन में प्रति क्षण दिखाई देंगे। वो दिखाई दें, उसका आनंद आप लें, उसको समझने की शक्ति आपको प्राप्त हो, ऐसा शुभ आशीर्वाद देते हुए आपका मंगल हो, आपका शुभ हो, आपका कल्याण हो, ऐसा आशीर्वाद देते हुए आज के इस प्रवचन को यहाँ विराम देता हूँ। अवधूत चिंतन श्री गुरुदेव दत्त सद्गुरु Manik Prabhu Maharaj की जय।